हेलो नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी। तो आशा करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे और अपने घर पर सुरक्षित होंगे। तो मेरा नाम है aman Singh, आप सभी का स्वागत है एग्ज़ाम टॉक विद aman में। तो सीधी बात, नो बकवास, चलिए शुरू करते हैं। तो जिन जिन बच्चों का सबसे पहले सिलेक्शन हो गया उनको बहुत सारी बधाइयाँ, पर जिन जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ है पर नंबर उन्होंने अच्छा गेन किया था, मीन्स 80 प्लस, 85 प्लस, 75 प्लस, तो क्या इनका सिलेक्शन हो सकता है? तो हाँ जी हाँ दोस्तों, हो सकता है सिलेक्शन। तो क्या है प्रोसेस, मैं आप सभी को बताता हूँ। बस छोटा सा एक एग्जांपल लेते हैं पहले, सबसे पहले समझाने के लिए कि कैसे हो सकता है सिलेक्शन, ठीक है। तो दोस्तों चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि यहीं पे navodaya vidyalaya से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियो आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात जान लेते हैं कि आखिर सिलेक्शन हो कैसे सकता है। तो जैसे कि देखिए दोस्तों, 50 बच्चों का सिलेक्शन हुआ, ठीक है। उन 50 बच्चों को डॉक्यूमेंट के लिए बुलाया गया। अब मान लीजिए उन 50 बच्चों में से किसी 10 का जाने का मन नहीं कर रहा है navodaya vidyalaya। होता है दोस्तों कि सिलेक्शन के बाद काफ़ी सारे बच्चे होते हैं जो सिलेक्शन होने के बाद भी नहीं जाना चाहते हैं। अब ऐसा क्यों होता है वो तो नहीं पता, कुछ रीज़न के कारण शायद बहुत बच्चे नहीं जाना चाहते हैं। तो 40 सीट हो, मतलब कि समझिए 50 सीट था जिसमें से 10 बच्चे नहीं गए। अब कितना बच्चे का सिलेक्शन हो रहा है? सिर्फ 40 सीट। कितने बचे? 10। अब इस 10 सीट को navodaya vidyalaya को फुलफिल करना होगा, मतलब कि इसे भरना होगा। तो आप इसे भरेंगे कैसे? तो navodaya vidyalaya इसके लिए वेटिंग लिस्ट जारी करता है, ठीक है दोस्तों। आप सभी एक तरह से समझ लीजिए अभी वेटिंग लिस्ट में है, क्योंकि जैसे ही डॉक्यूमेंटेशन वेरीफाई होता है उसके कुछ दिन बाद ही एक वेटिश, वेटिंग लिस्ट navodaya vidyalaya के द्वारा जारी किया जाता है, जिसमें उन बच्चों का सिलेक्शन किया जाता है जिनका बाकियों बच्चों से थोड़ा नंबर कम है पर वो टॉप 10 में आते हैं, ठीक है। जैसे 5 सीट खाली है तो 5 बच्चों को सेलेक्ट करेंगे, 2 सीट खाली है 2 को करेंगे, इस तरह होता है, ठीक है। ये वेटिंग लिस्ट होता है। जैसे 5 बच्चे नहीं गए navodaya vidyalaya, सिलेक्शन उनका नहीं हुआ, मतलब कि डॉक्यूमेंटेशन वेरिफिकेशन में उनका कुछ गलत हो गया या फिर वो जाना ही नहीं चाहते हैं, तो वो जो 5 सीट 10 सीट बाकी रहता है ना, उसे वो आप सभी में से किसी को उठाते हैं, ठीक है। किसी को नहीं, मतलब जिनका नंबर अच्छा खासा रहता है, आ, बाकी उसे, जैसे 150 बच्चों को आया था 90, ठीक है। अब बाकी का जो 10 उठाएंगे वो उसके बाद वाला उठाएंगे, जैसे 89 जिसका होगा उसको, फिर 89 ही है तो 89, फिर 88 है तो 88, इस तरह करके वो नंबर वाले को उठा लेते हैं, ठीक है। और उनका सिलेक्शन डायरेक्ट navodaya vidyalaya में हो जाता है। तो अभी आप कुछ मत कीजिए, अपना पढ़ाई जारी रखिए और बस वेटिंग लिस्ट का इंतज़ार कीजिए, क्योंकि navodaya vidyalaya जल्द ही वेटिंग लिस्ट जारी कर देगा और आप सभी में से क्या पता आपका ही सिलेक्शन हो जाए। तो हार नहीं मानना है दोस्तों, मेहनत करते रहिए, रिजल्ट अच्छा ही आता है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Tata, bye bye, see you.